दोस्तों, आज का ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो को आखिर तक देखिए ताकि आप लोगों को समझ में आ सके कि किस तरह से आप रैपिड बाज़ार के अंदर केवाईसी कर सकते हैं। रैपिड बाज़ार के अंदर केवाईसी करने के लिए सबसे पहले अपने मोबाइल के अंदर तीन डॉक्यूमेंट का पिक्चर ज़रूर अपलोड करके रख ले या क्लिक करके रख ले। तो सबसे पहला जो डॉक्यूमेंट है वो आपका पैन कार्ड होना चाहिए, दूसरा आधार कार्ड, आधार कार्ड का फ्रंट साइड और बैक साइड, तीसरा डॉक्यूमेंट जो है वो आपका बैंक पासबुक का वो पेज जिसके अंदर आपका नाम, बैंक का अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड जैसी जानकारी होती है, उसका आप पिक्चर रख सकते हैं। ये तीनों डॉक्यूमेंट रखने के बाद जो है कि आप जब अपने रैपिड बाजार ब्राउज़र में जाकर ओपन करेंगे तो ओपन करने के बाद जब यहाँ पे जो ऑप्शन दिख रहा है इस पर आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको एफिलिएट डिटेल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट आपको क्लिक करना है माई एफिलिएट डिटेल वाले ऑप्शन पे। उसके बाद यूज़र वेरिफिकेशन वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होता है। आपके सामने कुछ इस तरह से ऑप्शन आ जाता है जिसमें आपको अपना सारा डिटेल और डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है। इस एरिया में अपना फुल एड्रेस आप डालेंगे। फुल एड्रेस जो आपका आधार कार्ड में है वही आप यहाँ पे मेंशन करें। उसके बाद आपको यहाँ पैन कार्ड का नंबर डालना होगा और नेक्स्ट नीचे जो आप देख रहे हैं आधार कार्ड नंबर, वहाँ पे आपको आधार कार्ड नंबर डालना है। उसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं बैंक डिटेल लिखकर आ रहा है। तो बैंक डिटेल में आप अपना जो भी बैंक का आपका डिटेल है, जैसे कि आपका बैंक का नाम क्या है, ब्रांच कहाँ पे है, अकाउंट नंबर क्या है, आईएफएससी कोड क्या है, वो तमाम चीज़ डाल देंगे। नेक्स्ट उसके बाद अपलोड पैन कार्ड, यानी कि पैन कार्ड का पिक्चर आप यहाँ अपलोड करेंगे। चॉइस फाइल पर क्लिक करने के बाद फाइल पर क्लिक करेंगे और अपना पैन कार्ड का पिक्चर जो है उस पर जब क्लिक करेंगे आप तो यहाँ पे आपका पैन कार्ड अपलोड हो जाएगा। तो यहाँ पर देख रहे हैं ये इमेज का नंबर लिख कर आ रहा है, यानी कि मेरा पैन कार्ड यहाँ अपलोड हो गया। उसी तरह से जब आप आधार कार्ड का ये फ्रंट साइज आप अपलोड करेंगे तो चॉइस फाइल पर दोबारा क्लिक करेंगे, फाइल में जाते हैं, उसके बाद इसका फ्रंट एरिया को अपलोड कर देते हैं आधार कार्ड का। इस जगह पे हम अपना आधार कार्ड का बैक साइड अपलोड करेंगे कुछ इस तरह से। उसके बाद हम यहाँ पर, जैसे कि हमने पहले बता रखा था कि बैंक का पासबुक या फिर चेकबुक का पिक्चर अपलोड करना है, तो यहाँ पर हम अपने बैंक का पासबुक का पहला पेज जो है अपलोड करेंगे। कुछ इस तरह से सारे डॉक्यूमेंट को अपलोड करने के बाद और ऊपर सारा डिटेल भरने के बाद लास्ट में आपको सबमिट पर क्लिक करना होता है। और सबमिट करने के बाद कुछ ही घंटे के अंदर आपका केवाईसी कंप्लीट हो जाता है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर तमाम डिटेल हमने यहाँ पे अपलोड कर दिया है और लिख भी दिया है और लास्ट में हम यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर देते हैं।
और आप यहाँ देख सकते हैं thanks KYC successful done लिखकर आ गया है। तो ये हमारा अभी फ़िलहाल पेंडिंग में है। जब आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पेंडिंग लिख कर आ रहा है, जब ये पेंडिंग हट जाता है और उसके बाद आप जो है कि आप अपना विड्रॉल वगैरह या फिर कोई किसी भी या फिर किसी भी तरह का कोई ट्रांजैक्शन करना हो तो तमाम चीज़ आप कर सकते हैं केवाईसी के बाद। तो I think आप तमाम लोग समझ गए होंगे कि रैपिड बाज़ार के अंदर किस तरह से केवाईसी करना होता है। अगर आप चाहते हैं रैपिड बाज़ार से संबंधित और अधिक जानकारी लेना तो रैपिड बाज़ार के जितना भी वीडियो है उसका प्लेलिस्ट हमने इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। प्लेलिस्ट के लिंक पे क्लिक करके आप तमाम वीडियो को देख सकते हैं और अधिक जानकारी के लिए आप हमें डायरेक्ट टेलीग्राम पे कांटेक्ट भी कर सकते हैं। तो अगर इस वीडियो से आपको कुछ हेल्प मिला हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, वीडियो के अंदर कमेंट भी कर सकते हैं।